Sakhi Saheli.
सभी सखियों सहेलियों को और श्रोताओं को Sangeeta Shrivastav का नमस्कार और बुआ जी आपको भी बहुत बहुत नमस्कार।
बहुत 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 आशीर्वाद, बहुत बहुत प्यार, बहुत सारा स्नेह और सभी का स्वागत है इस कार्यक्रम में।
हाँ। जी।
हम आ गए हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल आ गए।
अच्छा, तुम्हें दिखाई दिया?
हाँ। जी बिल्कुल बिल्कुल।
चलो इस सफ़र में आगे चलते हैं।
हाँ।
SAKHI SAHELI के इस मंच में हम याद करेंगे वो दिन जब हम भोजन पंगत पे करते थे, यानी पंगत में बैठ कर करते थे ज़मीन में आ, वो पत्तल, पुरवा, कसोरा, कुछ लोग सकोरा कहते हैं, कुछ लोग कुल्हड़ कहते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये सारी चीज़ों में जब हम खाते थे और कोई बड़े आग्रह से हमें खिलाता था, तो वो दिन याद करिए कि क्या यादें जुड़ी हैं आपकी।
हाँ और आज अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस है और साथ ही साथ सफ़र सुहाना कैसे करें?
हम्म तो बता दो कि घूमने कहाँ चलेंगे।
<laughs> ये भी बात करेंगे। हाँ जी पर्यटन स्थल की आज बात करेंगे पिथौरागढ़ चलेंगे घूमने। और
और अब चलते हैं सेहत की ओर। विश्व एड्स टीकाकरण दिवस है, तो भाई जो ये टीकाकरण दिवस है या टीका दिवस जिसे कहते हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण है। हम सब जानते हैं कि विश्व एड्स दिवस हम एक दिसंबर को मनाते हैं, निवारण दिवस कहना चाहिए बल्कि।
हाँ।
लेकिन जो विषाणु है उसका नाम है एचआईवी, इससे एड्स होता है जो शरीर में पहुंचकर मतलब जिसके शरीर में पहुंचता है उसे एचआईवी पॉजिटिव बना देता है। और इसके प्रति जो है जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 18 मई को विश्व एड्स टीकाकरण दिवस मनाया जाता है। और ये वायरस रोगी की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बहुत कमजोर कर देता है ना।
हम्म और टीकाकरण के माध्यम से इससे बचा जा सकता है। विश्व के साथ भारत में भी एड्स के उन, उन्मूलन के लिए जो प्रयास हैं वो जारी हैं। और टीकाकरण के साथ साथ जो अन्य सावधानियां हैं उन्हें भी बरतना बहुत ज़रूरी है। खास करके बुआ जी जो संबंधों को लेकर सावधानियां हैं उन्हें बरतना बहुत ज़रूरी है।
संबंधों के को लेकर है, अगर आपसे कहीं से आपके शरीर में रक्त डाला जा रहा है या आपको ज़रूरत है तब भी ध्यान रखें।
जी। हाँ हाँ। हम्म।
कोई वैसे तो अब लोग अस्पताल में ऐसा भी करते हैं कि सिरिंज जो होती है यानी जो सुई लगती है वो डिस्पोजेबल यानी एक बार जो इस्तेमाल की जाने वाली है वही इस्तेमाल की जाती है। लेकिन अगर कहीं आपको लगता है कि ये बार बार इस्तेमाल हो रही है या किसी और के इस्तेमाल की हुई आपको लगाई जा रही है तो आप न लगवाएं, है ना।
हम्म। हम्म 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 बिल्कुल।
तो ये भी सावधानी बहुत ज़रूरी है।
हाँ हाँ जी। और एड्स वैसे तो सभी जानते हैं कि बहुत घातक बीमारी है और जो भी एड्स से ग्रसित हैं उनके खाने पीने का ध्यान उन्हें रखना चाहिए। सब्जियां हैं, फल हैं, ऐसे शामिल करना चाहिए जिनमें विटामिन्स हो, मिनरल्स हो, जिससे कि इन चीज़ों की कमी ना हो पाए। और पानी की तो पानी का तो अपना महत्व होता ही है।
यानी कि पूरी तरह से स्वस्थ रहना ज़रूरी है, क्योंकि इसमें होता क्या है ना, संगीता बेटिया सभी जानते हैं कि हमारा जो इम्यूनिटी सिस्टम है यानी प्रतिरोधक क्षमता जो हमारी है वो खत्म हो जाती है धीरे धीरे करके।
हम्म।
तो आप कोशिश करें कि बीमार ना पड़ें। बस ये प्रयास होना चाहिए और ज़ाहिर है कि इसके लिए जो अभी तुमने जैसे बताया इन सब चीज़ों का ख्याल रखें।
जी जी। हाँ।
साबुत अनाज में विटामिन बी के अलावा फाइबर भी होता है तो उन्हें भी लें। ऐसे ही हमारे शरीर को संतुलित भी रखता है इसलिए बादाम है वेजिटेबल ऑयल है और इसी तरीके से ये सब जो है जिसमें हेल्दी फैट होते हैं वो लें।
हम्म।
तो थोड़ा जागरूकता बनाए रखें और ये दिन इसीलिए है है ना?
हाँ और ये भी बात होती है ना बुआ जी कि जैसे हिम्मत ना हारें, अपना जो भी खाना पीना है वो अच्छी तरह से खाते रहें, घर परिवार का भी जो भी घर परिवार के लोग हैं वो भी इस तरह से रोग से जो ग्रसित हैं उन्हें उनका पूरा अच्छी तरह से ख्याल रखें, जैसे कि उन्हें किसी तरह से मन में ये सोच ना हो कि भाई इस तरह से हमें तकलीफ है।
हाँ। ख्याल रखें। हम्म।
और उन्नीस सौ संतानवे में एड्स वैक्सीन दिवस की परिकल्पना अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति बिल क्लिंटन ने की, ये कहते हुए कि मात्र एक प्रभावी निवारक एचआईवी वैक्सीन ही है जो एड्स के खतरे को कम और अंत में मिटा सकता है।
हम्म।
इसी भाषण की वर्षगांठ मनाने के उद्देश्य से 18 मई उन्नीस को पहली बार विश्व एड्स वैक्सीन दिवस मनाया गया था, लेकिन इस बीमारी से पूरी तरह छुटकारा रोगी को मिले इस क्षेत्र में जितने भी शोध हैं ना बुआ जी, वो अभी भी चल ही रहे हैं, जारी हैं।
हम्म। देखो शोध तो ऐसी चीज़ है कि चलती ही रहती है और हमारे एक साथी भी लिख रहे हैं कि यही बात इन्होंने भी लिखी है कि बिल, बिल क्लिंटन के ये जो भाषण की पहली वर्षगांठ मनाई गई और फिर इस तरह से ये सिलसिला शुरू हो गया।
हाँ। हम्म, हाँ।
और ज़ाहिर है कि जागरूकता ही इसका सबसे बड़ा इलाज है कह सकते हैं है ना? एचआईवी जैसा कि नाम है ह्यूमन इम्यूनो इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस है ना? तो हमारे शरीर में ये वायरस ऐसा है जो हमारी इम्यूनिटी को कम कर देता है डेफिशिएंसी कर देता है। तो शरीर के वाइट ब्लड सेल्स जो श्वेत रक्त कणिकाएँ हैं जो हैं कोशिकाएँ हैं उनको कम कर देता है और वही हमारे शरीर से में लड़ती हैं बीमारी से।
हम्म, हाँ।
तो हमारे शरीर में रहना उनका बहुत ज़रूरी है। जब ये कम हो जाती है तो ज़ाहिर है कि दिक्कत हो जाती है।
हाँ। जी जी।
तो उसकी क्षमता को घटाना शुरू कर देता है जिससे रोगी जो है बीमारी से लड़ने में धीरे धीरे असमर्थ हो जाता है और ज़ाहिर है फिर लगता है कि जीवन खत्म हो रहा है।
हम्म।
लेकिन अगर हम ये कोशिश करें कि बीमार न पड़ें तो फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं होगी ना है?
<laughs> जी जी।
वैसे तो कोई की दिक्कत इसमें होती नहीं है।
हाँ, तो सतर्क रहें, सावधान रहें, तो वही बहुत ज़रूरी है।
हम्म। ज़रूरी है। हम्म।
और कुछ कुछ लक्षण होते हैं बुआ जी, जैसे मुंह में कुछ सफ़ेद चकत्तेदार धब्बे हो जाते हैं, थकान ज़रूरत से ज़्यादा होती है, या जो वज़न होता है शरीर का वो ज़रूरत से ज़्यादा तेज़ी से ऐसा कहते हैं कि गिरता है, तेज़ बुखार आता है और पसीना बहुत ज़्यादा निकलता है।
हाँ। हम्म।
तो ये सब एक तरह से कह सकते हैं कि जो लक्षण हैं वो कमजोरी के ही लक्षण हैं।
हाँ बिल्कुल मतलब एक बात और है कि अगर आप बीमार पड़ गए चाहे वो डायरिया ही हो गया वो ठीक नहीं हो रहा है तो आप एक बार थोड़ा सजग हो जाइए सचेत हो जाइए कि ये बीमारी तो नहीं है हाँ।
हाँ।
या ये संक्रमण तो नहीं हो गया है है ना? तो यही हमारे साथी लिख रहे हैं एड्स वैक्सीन डे जिसे एचआईवी वैक्सीन जागरूकता दिवस के रूप में भी जाना जाता है प्रतिवर्ष अट्ठाईस अट्ठारह मई को मनाया जाता है। फिर इन्होंने भी वही बताया है कि ये एक घटना एक वैक्सीन की तत्काल आवश्यकता पर प्रकाश डालती है जो मानव इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस से एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम यानी एड्स को रोक सकती है। ये दिन अनगिनत स्वास्थ्य पेशा पेशेवरों वैज्ञानिकों समुदाय के सदस्यों और स्वयं सेवकों को भी सम्मानित करता है जो एड्स के टीके को विकसित करने में मदद मदद कर रहे हैं।
हम्म और इसके साथ ही बुआ जी जैसे कुछ एक लक्षण भी होता है जैसे बार बार अगर बुखार आता हो या हाँ कुछ काम करने में बहुत ज़्यादा थकान हो रही हो पसीना हो मतलब जो दिन भर की जो ताकत होती है वो उस तरह से वो ताकत अगर न लग रही हो तो इसके प्रति भी थोड़ा सा सजग रहें।
हाँ मतलब ठीक ना हो कोई भी बीमारी हो जाए तो हाँ। हाँ मतलब ताकत तो जाती सभी की है लेकिन हम फिर से ऊर्जावान हो जाते हैं ताकत आ जाती है।
हाँ।
लेकिन जब वो ताकत न आए लौट कर तो आप थोड़ा सजग हो जाइए है ना?
हाँ। हम्म बुआ जी हमारे एक श्रोता ने लिखा है कि म्यूजियम में कदम रखते ही हम एक दूसरी ही दुनिया में पहुंच जाते हैं।
हम्म। जी।
ऐसा लगता है कि हम टाइम मशीन की मदद से कई हजार साल पीछे चले गए हैं और अपने इतिहास को टटोल रहे हैं। संग्रहालय के पास भले ही राजनीतिक कुछ भी जो प्रभावित चीज़ें होने की संभावना होती है, पहले संग्रहालय में महत्वपूर्ण चीज़ों का संग्रह करना, भंडारण करना, अब उन्हें इतिहास के एक आर्काइव के तौर पर देखा जाता है। इसलिए अंतर्राष्ट्रीय म्यूजियम डे के दिन संग्रहालयों के लिए मुफ्त ट्रिप का आयोजन किया जाता है। हजारों लोग और बच्चे इस दिन और आम दिनों में भी इसका लुत्फ उठाते हैं। हमारी संस्कृति, धरोहर, इतिहास की यादों, उसके महत्व और प्राचीन कलाकृतियां, नक्काशियां, मूर्तिकला, अन्य चीज़ों का संग्रह करने की वजह से म्यूजियम का महत्व बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो वो दिन तो आप ज़रूर याद करते ही होंगे बुआ जी और हमारे सभी श्रोता भी याद करते होंगे कि स्कूल में जब हम लोग रहते थे तो वह ये होता था कि कहीं ना कहीं स्कूल की ट्रिप जा रही है और फिर किसी म्यूजियम में ले जाया जाता था, संग्रहालय में ले जाया जाता था, तो बड़ा मज़ा आता था देखकर इन चीज़ों को, पुरानी पुरानी चीज़ों को।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हाँ देखो होता ही है और ऐसे ही हमारे एक साथी और भी कह रहे हैं कि ऐसा कहा जाता है कि अगर किसी शहर के इतिहास के बारे में जानना है तो सबसे पहले वहां स्थित म्यूजियम देखना चाहिए। हर साल 18 मई को अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस के रूप में मनाया जाता है। संग्रहालय वो जगह होती है जहां पर प्राचीन काल से जुड़ी कलाकृतियां, अवशेष, वास्तुकला, मुद्राएं, वेशभूषा, औजार संरक्षित किए जाते हैं। ऐसे संग्रहालय देश के लगभग हर हिस्से में है। हर किसी के अंदर अपनी कला संस्कृति के इतिहास के बारे में जानने की उत्सुकता होती है। तो फिर आज वो मौका है जब आप भारत के फ़ेमस म्यूज़ियम की सैर कर सकते हैं और भारत की कला संस्कृति से रूबरू हो सकते हैं।
हम्म और इतनी सारी चीज़ें इकट्ठा एक ही जगह देख सकते हैं।
हाँ।
<laughs> तो कुछ कुछ याद आ जाता है कि भाई ये पहले कैसा होता था, कैसा चीज़ें बनती होंगी, कैसी कैसी सुंदर कलाकृतियाँ होंगी।
कलाकृतियाँ होती हैं, सिक्के आदि होते हैं, मूर्तियाँ होती हैं, ये सारी चीज़ें देखकर उस काल का पता चलता है कितने विकसित थे हम या नहीं थे, या किस तरह से लोग खाते पीते थे। कभी कभी बर्तन है, राजा महाराजाओं के पोशाकें होती हैं, उनके मुकुट आदि रखे जाते हैं, तो लगता है हम कितने समृद्ध हैं, है ना?
हाँ। हम्म। हम्म हम्म, तो ऐसा लगता है कि जैसे चीज़ें हमसे छूट नहीं गई बल्कि कुछ ना कुछ साथ हैं और उस ज़माने में हम लोग चले जाते हैं।
हाँ, साथ हैं बिल्कुल।
तो
और लगता है कि कहीं ना कहीं हमसे बातें कर रही हैं कि भाई हम तो ऐसे थे, ऐसे पात्र हैं, जैसे खाने के बर्तन आदि भी हैं, वो सारी चीज़ें भी रहती हैं संग्रहालय में, है ना?
हाँ। हाँ हाँ तो इसी वजह से जो संस्कृति है उसका आदान प्रदान, परंपराओं का संवर्धन इसी बहाने होता है और संस्कृति की रक्षा और आम लोगों में इन्हें संरक्षित करने के लिए संग्रहालयों की महत्ता की जानकारी को बढ़ाना ही इस दिवस का उद्देश्य है। 18 मई उन्नीस सौ तिरासी को संयुक्त राष्ट्र संघ ने संग्रहालय के महत्व को समझाते हुए इस दिवस को मनाने का प्रस्ताव पारित किया। फिर अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय परिषद ने इस दिवस को मनाने का फैसला किया।
तो भाई वो इसीलिए ना कि सामाजिक क्रियाकलाप जो है उसको बढ़ावा दिया जाए और इसलिए फिर क्या होता है कि फिर स्कूल जो है, कॉलेजेस हैं, कुछ ऐसे समुदाय हैं, वो मुफ्त में ऐसे यात्राएँ करवाते हैं, दौरे करवाते हैं बच्चों को लेकर, ताकि बच्चों को देखने को मिले, उनके उनके मन में मतलब उसके प्रति एक रुचि जागृत हो कि अरे वाह ऐसी भी चीज़ है और ऐसे भी कहीं चीज़ें रखी गई हैं जिन्हें देखा जा सकता है, है ना?
हाँ।
तो ऐसे हमारे साथी लिख रहे हैं कि 1977 से ही इंटरनेशनल काउंसिल फॉर म्यूजियम अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय परिषद हर वर्ष अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस का आयोजन करता है। अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय समुदाय के अद्भुत क्षण का प्रतिनिधित्व करता है। अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस का मुख्य उद्देश्य लोगों के बीच जागरूकता बढ़ाना है और यही सारी बातें हमारे और भी साथियों ने लिखी है ना।
हम्म एक और हमारे साथी लिखते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय जो संग्रहालय है, संग्रहालय में एक ही जगह पर तरह तरह की चीज़ें रखने को मिल जाती हैं, इतिहास में झांकने का मौका मिल जाता है। मैंने हैदराबाद का सलारगंज म्यूजियम देखा था, जिसमें मुख्य आकर्षण प्रांगण में रखी वो घड़ी है जिसमें समय के अनुसार घंटे बजते हैं। इन घंटों को बचाने के लिए घड़ी में से एक ही स्वचालित खिलौना मानव निकालकर जो रहता है वो घंटे के रूप में इसे बजाया जाता है। इसे काफ़ी दूर से देखना पड़ता है, इसलिए एक दो नहीं बल्कि दोपहर के बारह बजे दर्शकों की भीड़ जमा हो जाती है, ताकि इस जो जो ये खिलौना है में बारह बार घंटे बजाए जाएं तो कम से कम एक बार तो झलक मिलने की संभावना रहती है। इस तरह जयपुर का संग्रहालय भी है।
हम्म।
तो घड़ियां जो है ना वो भी बड़ी ही सुंदर सुंदर सी होती थी और उनको किसी तरह से देखना, किस तरह से उनमें समय कहते हैं कि उस जमाने में किस तरह का होता था, तो वो भी बड़ा ही सुंदर सा एक दृश्य होता है।
हम्म। तो बहुत सारे हमारे देश में संग्रहालय हैं और उनमें कुछ नाम अगर हम लें तो राष्ट्रीय संग्रहालय दिल्ली है, छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय मुंबई, सरकारी संग्रहालय चेन्नई है, राष्ट्रीय रेल संग्रहालय दिल्ली में है, नेपियर संग्रहालय है तिरुवनंतपुरम में, एरोस्पेस संग्रहालय बेंगलुरु में है, भारतीय संग्रहालय कोलकाता का बहुत प्रसिद्ध है। तो राष्ट्रीय संग्रहालय दिल्ली की अगर हम बात करें तो वहाँ पर क्या क्या है संगीता?
हम्म, वहाँ पर भी बहुत सारी चीज़ें हैं। हड़प्पा सभ्यता से जो मिलती जुलती चीज़ें हैं जो खुदाई में मिली वो भी हैं, वैदिक सभ्यता की निशानियां हैं, गौतम बुद्ध के व्यक्तित्व प्रभाव और जो भी उस ज़माने में अस्त्र अस्त्र शस्त्र यूज़ होते थे, इस्तेमाल होते थे वो भी हैं। हाथी का कवच जो है वो भी है। कलाकृतियां अलग अलग सी हैं जो लकड़ी की बनी हुई हैं, वस्त्र भी हैं, संगीत वाद्य यंत्र, पत्थर की मूर्तियां, ये सारी चीज़ें जो है वो संग, राष्ट्रीय संग्रहालय दिल्ली में देखने को मिल सकती।
कोलकाता की अगर हम बात करें तो ये दक्षिण पूर्वी एशिया का सबसे पुराना और भारत का सबसे बड़ा संग्रहालय है। छः खंड है, इसमें पैंतीस गैलरियां हैं और यहाँ पुरातत्व, कला, विज्ञान, वन और और भी चीज़ें हैं, वनस्पति और सिक्कों की गैलरी है, मुगल चित्रकारी है, वाद्य यंत्र गैलरी है, मुखौटे रखे हुए हैं यहाँ बहुत सारे, जीवाश्म है जो मनुष्य के के विकास को दिखाता है। फिर इसी तरीके से बहुत तरीके के जीवाश्म होते हैं, जानवरों के भी होते हैं।
हम्म और
फिर यहाँ पर विज्ञान गैलरी भी है। मतलब आप मतलब यहाँ देखते रहें तो बिल्कुल पागल हो जाएंगे।
हाँ।
इतनी ढेर सारी चीज़ें आप एक जगह जब देखते हैं ना तो लगता है ओहो हो क्या क्या देख लें, और बहुत मुश्किल होता है देखना एक साथ।
हाँ। और फिर जब वहां संग्रहालय से बाहर निकलते बुआ जी तो हालत कैसी होती है बस।
हाँ। अब सोचो ना, छह खंड और पैंतीस गैलरियां क्या एक दिन में देखा जा सकता?
हाँ।
हमें तो नहीं लगता भाई, अगर दो तीन दिन के लिए जाए तो ज्यादा ठीक से देख सकते हैं ना।
हाँ वही। हाँ, पूरा समय लेकर जाना चाहिए।
जी।
हाँ, तो सालार जंग जो संग्रहालय है उसके बारे में तो हमारे श्रोता ने बताया ही है। वैसे उन्नीस सौ इक्यावन में नवाब मीर यूसुफ खान के महल में स्थापित किया गया इसे, और ये वन पॉइंट वन कहते हैं मिलियन कलाकृतियों और कलाखंड को समेटे है। और जैसा कि इन्होंने घड़ी के बारे में लिखा था तो घड़ी कक्ष भी है और मुगल काल की वस्तुएं भी हैं, पत्थर की मूर्तियां हैं और टीपू सुल्तान जी की अलमारी है और रवि वर्मा की चित्रकारी वहाँ, हाँ उनकी चित्रकारी वहाँ पर है।
राजा रवि वर्मा की चित्रकारी। हम्म।
जैसे छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय जैसे है, यहाँ पर भी बहुत बड़ी अभी मतलब नया नया इसमें जोड़ते जा रहे हैं। बाहर अगर उसका लॉन आदि देखें इतना सुंदर सजा है, पेड़ों की जो कतार लगाई है वो भी मतलब बाहर का दृश्य भी उतना ही सुंदर है जितना कि आपको अंदर की कलाकृति देखने को मिलेगी। बाहर बहुत बड़ी बुद्ध की प्रतिमा लेटी हुई है, वो यहाँ पर बनाया हुआ है। फिर इसी तरीके से अंदर जो है सिंधु घाटी सभ्यता की चीज़ें हैं, लघु चित्रकारियाँ हैं, मूर्ति कला है, प्राचीन हथियार है, ऐसे ही सब समय के वास्तुकला की चीज़ें आप देख सकते हैं, एक मतलब एक झलक आप देख सकते हैं। ऐसे ही काशी हिंदू विश्वविद्यालय में भारत कला भवन है, जहाँ पर भी जैसे हमने बताया ना बहुत तरीके के मुकुट हैं, ऐसे ही अस्त्र शस्त्र चीज़ें रखी हुई हैं, बहुत ढेर सारी चित्रकलाएं हैं, मतलब चित्रकारियाँ हैं, हैंड पेंटिंग्स भी हैं, मूर्तियाँ हैं, उसको भी एक दिन में नहीं देखा जा सकता। तो भाई खूब समय लेकर जाइए, खूब अच्छे से पढ़िए। ऐसे ही मतलब अलग अलग जगहों पर जैसे अगर आप जाएंगे जू में भी तो कहीं कहीं वहाँ पर भी छोटा सा म्यूजियम बना दिया जाता है कि लोग देख सकें उसको। तो किसी भी शहर में जाएं तो ज़रूर वहाँ का जो संग्रहालय है वो ज़रूर देखें। हम्म।
हम्म, बहुत सारी ऐसी ऐतिहासिक जगहें हैं <laughs> तो जहाँ पर गीत भी फिल्माए गए हैं बुआ जी।
जी हाँ, और एक बात और है, बहुत सारी चीज़ों के साथ भाषाओं का भी बड़ा ज्ञान होता है।
हाँ, तो
जैसे कि पाली भाषा में अगर कुछ लिखा है, जैसे कि सारनाथ की अगर हम बात करें, या जहाँ पर भी बुद्ध जी की जहाँ पे भी आपको चीज़ें मिलेंगी वहाँ सिक्के आदि तो हमने जैसे बताई, लेकिन आपकी कुछ हस्तलिपि वाली चीज़ें होती हैं, हस्तलिखित चीज़ें होती हैं, वो लिपि भी देखने को मिलती है कि कैसी वो उस समय भाषा होती थी।
हाँ।
कहीं कहीं तो उसका विकास भी दिखाया गया कि किस तरह से बहुत पहले पाली भाषा में लिखा जाता था, फिर धीरे धीरे वो हिंदी में कैसे आया। तो ये सारी जानकारी जब मिलती है ना तो ओहो क्या बात है।
हम्म हम्म, जी जी। और कैसे लिखी भी जाती थी, जैसे लिपि तो होती ही थी बुआ जी।
हाँ, पत्थर पे लिखा हुआ दिखता है आपको, ऐसे ही जैसे कहते हैं भोजपत्र पे भी, हाँ भोजपत्र पे जैसे पहले लिखे जाते थे, तो वो सब भी चीज़ें आप देखें खुद भी और बच्चों को भी दिखाएं ताकि पता चले कि क्या क्या होता था और कैसे कैसे होता था ना।
हाँ, ताम्रपत्र पर। हाँ। हम्म। हम्म, जो खिलौने बनते थे वो, जो गाड़ियां थी वो मिट्टी की और उसमें लकड़ी का पहिया, तो ब- बड़ा ही मतलब संग्रहालय अपने आप में कहें तो एक पूरा इतिहास समेटे हुए है।
हाँ जी, सुहावना लगता था जी।
और उसको देख करके ऐसा लगता है ना बुआ जी कि जैसे समय कहीं, लोग कहते हैं कि आगे बढ़ता जाता है, आगे बढ़ता जाता है, लेकिन कहीं ना कहीं वो थम सा जाता है। एक बार हम फिर उसी तरफ चलते हैं। तो चलिए अब चलते हैं बुआ जी, अब चलने का समय हो गया।
जी।
बुआ जी तैयार हैं?
कहाँ, क्या कर, समय खत्म फिर?
चलते हैं ना? नहीं नहीं, चलना है, अभी पिथौरागढ़ चलना है, समय नहीं।
अच्छा हाँ, पिथौरागढ़ ना, ये कहाँ पर है भाई?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, तो ये बिल्कुल समय निकाल के जाना चाहिए।
क्योंकि हमारे एक साथी लिख रहे हैं कहीं और भी, भी है, तुम उत्तराखंड की बात कर रही हो। खैर चलो पहले ये बता दो।
हम्म, वो पिथौरा है, आ, चित्रकला है।
अच्छा <laughs> जी।
हाँ, तो ये हम पिथौरागढ़ की बात कर रहे हैं।
हम्म
उत्तराखंड में स्थित खूबसूरत प्राकृतिक शहर है। इसे लिटिल कश्मीर भी कहते हैं, यानी छोटा कश्मीर।
हम्म हम्म।
और नेपाल और तिब्बत के बीच स्थित पिथौरागढ़ सुंदर घाटियों के बीच स्थित है। यहाँ बर्फ से ढकी चोटियां, झरने, हिमनद और प्राकृतिक छटाएं मन को मोह लेती हैं। पाल वंश के समय ये क्षेत्र विकसित किया गया। बाद में इसे चंद वंश के राजा पिथौर चंद द्वारा बसाया गया। प्राचीन नाम सोर घाटी था, मतलब सरोवर, पिथौरागढ़ का।
ऐसा भी मत है कि पिथौरागढ़ नाम जो है भारत के महान योद्धा पृथ्वीराज चौहान के नाम पर पड़ा, क्योंकि यहाँ राय पिथौरा पृथ्वीराज चौहान की राजधानी थी। भारत हमेशा से ही जनजातीय कलाओं और संस्कृति के लिए प्रसिद्ध रहा है। तो पिथौरागढ़ में ये जो है जनजाति द्वारा रुंग जनजाति द्वारा कंदाली नामक एक बहुत ही प्राचीन पर्व मनाया जाता था, मनाया जाता है, जो कंदाली फूलों के खिलने के मौसम में हर वर्ष मनाया जाता है। तो इसके अलावा सभी त्यौहार मनाए जाते हैं। गीतों, नृत्य और कला के लिए भी ये क्षेत्र बहुत प्रसिद्ध है।
हम्म और यहाँ ऐतिहासिक, दर्शनीय और पौराणिक आकर्षणों में कई ऐसी जगहें हैं जिन्हें लोग देखने आते हैं। उसके बाद बुआ जी, किला की बारी है।
हम्म बताओ बताओ।
हम्म पिथौरा पिथौरागढ़ किला तमाम राजाओं और राज्यों यानी राजवंशों की स्थली होने के नाते यहाँ ऐतिहासिक अवशेष हैं जो प्राचीन हैं। सत्रह सौ नवासी में गोरखाओं द्वारा बनाया गया किला प्रसिद्ध है। कुमाऊं की काली नदी पर स्थित ये किला अपनी संरचना के लिए जाना जाता है। सोर घाटी के बाहरी इलाके की चोटी पर यह है। पर्यटक यहाँ ट्रैकिंग के लिए भी आते हैं।
अब देखो जैसे कि पिथौरागढ़ से आठ किलोमीटर की दूरी पे एक जगह है चांडक, जो हिमालय के सुंदर दृश्यों से सजा हुआ है। यहाँ पर भी लोग ट्रैकिंग का आनंद लेते हैं। चांडक पहाड़ी से दो किलोमीटर की दूरी पर मनु को समर्पित, भगवान मनु को समर्पित प्राचीन मंदिर है और यहाँ अगस्त और सितंबर के महीने में सुंदर मेला लगता है, जिसमें पिथौरागढ़ की पारंपरिक कला से बने हुए सामान मिलते हैं और छोटे छोटे व्यवसाय का ये बड़ा माध्यम है।
हम्म और केदार मंदिर भी यही है बुआ जी।
वही केदारनाथ मंदिर जो ना।
हाँ, केदार केदार मंदिर जिसे थल केदार नहीं, ये वो केदार मंदिर, हाँ ये दूसरा दूसरा है बुआ जी, जिसे थल केदार मंदिर कहते हैं।
हम्म अच्छा, ये दूसरा वाला है। ओ। हम्म हम्म
भगवान शंकर को ही समर्पित ये मंदिर है। पिथौरागढ़ से पंद्रह किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। मंत्रों से ये मंदिर हमेशा गुंजायमान रहता है। शिवरात्रि के पावन पर्व पर यहाँ मेला लगता है और श्रद्धालुओं की बहुत भारी भीड़ जो है वो उमड़ती है।
इकट्ठा होते हैं।
जी।
तो अस्कोट अभयारण्य भी है। अस्कोट सेंचुरी पिथौरागढ़ से चौवन किलोमीटर की दूरी पर है। वन्य जीव और वनस्पति से समृद्ध जो है ये अस्कोट अभयारण्य में भालू, हिम तेंदुए, तीतर, चीयर, कोयला, कोकला और कस्तूरी मृग भी मिलते हैं। और इस क्षेत्र में बहुत दुर्लभ जड़ी बूटियां मिलती हैं। रुद्राक्ष भी यहाँ पाया जाता है।
हम्म और गंगोली हाट ये पिथौरागढ़ शहर से बयासी किलोमीटर पर स्थित है। यहाँ काली माता का शक्तिपीठ मंदिर है जो बहुत प्रसिद्ध है। सरयू और रामगंगा नदी से घिरा ये शहर गुफाओं के लिए भी जाना जाता है। पर्यटन के लिए ये जगह अजूबा मानी जाती है। हिमालय की सुंदर हिमालय की जो सुंदर सी चोटियां हैं उन्हें देखा जा सकता है, वो चार चांद लगाती हैं।
हाँ हाँ
तो पिथौरागढ़ की जो सुंदरता है बुआ जी, वो अपने आप में बहुत अनुपम है, क्योंकि सब तरफ हिमालय से घिरा हुआ है, तो उसकी जो खूबसूरत चोटियां हैं वो बड़ी अच्छी लगती हैं।
बहुत सुंदर है। हम्म इसके संग संग वातावरण बहुत शुद्ध है।
हाँ।
तो ठीक है, अब तुम्हें आराम मिल गया है?
हम्म हम्म।
अभी भी आवाज नहीं निकल रही तुम्हारे मुंह से।
<laughs> बुआ जी आ, इस गीत में इतना इतना अच्छा लगता है कि जैसे वो देखिए आवाज़ जो आती है जैसे पत्थर को तराशते हैं है ना, तो संग्रहालय में भी कुछ इसी तरह से वहीं ले गया फिर दिमाग।
हाँ। हम्म। हम्म। अरे निकल आके तुम अभी पिथौरागढ़ में नहीं घूम रही हो हैं?
हाँ, पिथौरागढ़ से ही लाते होंगे बड़े खूबसूरत खूबसूरत शायद चट्टाने पत्थर उन्हीं से उकेरा जाता होगा बहुत।
खूबसूरत। हाँ, तो यहाँ का अभ्यारण्य तुमको हमने घुमाया, फिर हाट घुमाई, अभी तुम वहीं पर हो। चलो निकल आओ, मनुस्यारी चलते हैं। ये जगह जो है ना पर्वतीय क्षेत्र पंचाचूली पर्वत की चोटियों के कारण प्रसिद्ध है और ये पिथौरागढ़ से करीब 127 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इस क्षेत्र में सुंदर फूलों की घाटियां हैं, झील है, प्राकृतिक सौंदर्य की शोभा तो भाई अद्भुत है। मनुस्यारी गांव को गोरी नदी का उद्गम स्थल भी माना जाता है। ऐतिहासिक महत्व के साथ साथ इसका धार्मिक महत्व भी बहुत है।
हम्म और स्थल ध्वज मंदिर भी है। ये प्रदेश पौराणिक कथाओं से जुड़ा हुआ है। माना जाता है कि भगवान शिव ने यहाँ कई वर्षों तक निवास किया, इसलिए इस मंदिर का नाम ध्वज मंदिर रखा गया है। भगवान शिव माँ जयंती की पूजा यहाँ स्थानीय लोग करते हैं और बर्फ से ढकी सुंदर यहाँ जो पर्वतमालाएं हैं वो इस स्थल को यानी इस मंदिर के जो चारों तरफ का जो वातावरण है उसको और भी सुंदर बनाती हैं।
हम्म। क्या बात है। कपिलेश्वर गुफा है, ये मंदिर भगवान भोलेनाथ का जगह है और बर्फ से ढकी चोटियां भी यहाँ पर दिखाई देती हैं। और कपिलेश्वर गुफा जो है मंदिर जिसको कहते हैं, पिथौरागढ़ से तीन किलोमीटर की दूरी पर है और कुछ आश्रम भी हैं यहाँ पर, है ना।
हम्म नारायण आश्रम कुमाऊं क्षेत्र पिथौरागढ़ में है। ये आश्रम जहाँ श्रद्धालु रुकते हैं। प्राकृतिक शोभा, सुंदर फूल, यहाँ के आकर्षक पंछी और वादियां इस स्थान को मनोरम बनाती हैं। एक पुस्तकालय और ध्यान कक्ष भी यहाँ पर है।
हम्म और यहाँ पर प्राचीन खंडहर भी है, कई प्राचीन मंदिर भी है, लेकिन डीडी हाट खंडहर भी है जो भी देखने लायक है, पता है।
हम्म हम्म और पिथौरागढ़ में यहाँ के स्थानीय निवासी पारंपरिक जो पकवान होते हैं ना बुआ जी, वो यहाँ के बहुत प्रसिद्ध हैं।
हम्म।
तो फिंगर मिल्ट कुछ एक पकवान है, गेहूं और मंडुआ के आटे में दाल भरकर बनाते हैं किसी तरह से, और बड़ी खास जो चटनी होती है अलग सी, उसे बनाकर इसके साथ में परोसते हैं।
तो भाई देखो, अप्रैल के अप्रैल से लेकर जून के महीने तक आप यहाँ जा सकते हैं। बहुत सुंदर मौसम रहता है, ट्रैकिंग कर सकते हैं। देहरादून और पंतनगर से जा सकते हैं क्योंकि वही वहाँ पर हवाई अड्डा है। टैक्सी भी मिल जाती है, रेल मार्ग से भी जा सकते हैं। यहाँ पर निकटतम जो है वो है Tanakpur railway station. Taxi bus मिलती है और निजी वाहन से भी जा सकते हैं। तो भाई आप जाएं ज़रूर। और वैसे हमारे साथी ने लिखा था कि लिखा है ये कि छत्तीसगढ़ में भी पिथौरागढ़ है, आप वहीं की बातें कर रहे हैं। वैसे उत्तराखंड में भी है जिसे छोटा कश्मीर भी कहते हैं। हम विद्यार्थियों को ट्रैकिंग के लिए लेकर गए थे 2018।
18 में घाटियाँ, झरने, बहुत मज़ा आया। कैलाश मानसरोवर की यात्रा का रास्ता वहाँ के रहवासियों ने बताया था।
हम्म, जो सफ़र होता है ना बुआ जी, देखिए इसी तरह से ज़िंदा दिली से अगर हो तो फिर बड़ा सुहाना होता है।
क्या? हाँ। हाँ। और नोक झोंक हो जाए तो?
<laughs>
एक गीत सुना दो, थको एक गीत सुना दो, बस।
हाँ।
लेकिन भाई अब आ जाओ, पंगत में बैठ जाओ, क्योंकि सब लोग इंतज़ार कर रहे हैं।
हम्म।
वो दिन याद करो, भोजन पंगत वाले बात भोजन की हो और पंगत में करने की हो तो साथ आपकी संगत भी हो तो फिर क्या चाहिए। आजकल बुफे का चलन है, इसमें भोजन का बिगाड़ भी ज़्यादा होता है। खड़े खड़े भोजन करना सेहत के लिए भी नुकसानदेह है। खड़े खड़े भोजन करने से थकान भी ज़्यादा लगती है। भोजन हो या पानी पीना हो, बैठकर खाने खाते पीते हैं वो आरामदायक रहता है, पाचन क्रिया सही रहती है। किसी खास प्रसंग या शादी ब्याह में पंगत में परोसने वाले की भूमिका बड़ी सराहनीय होती है। स्फूर्ति से परोसने वालों का खास चयन किया जाता था।
हम्म, जो फटाफट एकदम परसें।
सही बात है।
और हाँ हाँ, घर के लोग भी रहते थे ना बुआ जी, उसमें सब मिले हुए रहते थे।
या मतलब बहुत लगन से करें काम ना तो अच्छा लगता है। हम्म तो घर ही घर ही के लोग करते थे।
हाँ, मतलब साथी भी जिन्हें अच्छा लगता है भाई तो आए, हाथ बटाएँ बिल्कुल।
तो देखो ऐसा है ना, जितने पहले मित्र भी होते थे उनको सबको घर का ही कहा जाता था।
<laughs> हाँ, ये तो है।
हाँ।
हाँ, बहुत मधुरता होती थी।
जी।
हमारे एक और श्रोता ने लिखा है कि जब पंगत में बैठा कर पहले धुले पत्तल दिए जाते थे, आदर से बैठाया जाता था, उसके बाद पानी दिया जाता था, मिठाइयाँ परोसी जाती थीं, फिर सब्जी और सबसे अंत में पूरियाँ और फिर जो भी दूसरे खाद्य पदार्थ थे, फिर हाथ जोड़कर अपने मेहमानों से विनती किया जाता था कि आप भोजन शुरू करें। पूरी के कटोरियाँ, सब्जियों के कटोरदान मनुहार करके पूछते थे और खिलाते थे। और बहुधा तो नाना करने पर भी आपके पत्तल में मिठाई और पूरियाँ दे जाते थे।
हम्म।
थोड़ा और खाइए, ये हमारा संस्कार था, हमारी संस्कृति परंपरा थी। अब ये लुप्त प्राय है। खाना टेबल पर सजा है, सजा है, लाइन में लगिए, प्लेट उठाइए, आपको जो खाना है खाइए, खाने के बाद में मेज़बान का शुक्रिया अदा कीजिए। <laughs> तो
तो भाई देखो ऐसा है, इसीलिए हमारे एक साथी और लिख रहे हैं कि भोजन पत्तल वाले आज का स्नेह भोजन, इसे स्नेह भोजन भी कहते थे। आजकल जिस तरह शादी में फैशनेबल दिखने की होड़ लगी है, उसी तरह स्नेह भोज एक दिखावा मात्र रह गया है। पचास साल पहले आदर से बिठाकर पत्तल दोने में प्रेम से मनुहार करके पकवान खिलाए जाते थे, और अब तो जैसे किसी अच्छे रेस्टोरेंट में खाना खाकर अपनी और सामने वाले की हैसियत के हिसाब से दिया जाता है लिफाफा। पहले शगुन भरी जाती थी, उस समय चलन में होता था दो पाँच ग्यारह इक्कीस, बस पूरा परिवार जिम में जाता था, बड़ा मज़ा आता था। फिर इन्होंने अपने शहर की बात लिखी, इंदौर में नम, नमकीन पसंद जिरावन की डिब्बी और स्टील के ग्लास रुमाल में बांधकर माँ हम बच्चों को पकड़ा देती, पिताजी हिदायत देते पूरी कम खाना मिठाई खाना। आजकल दाल चावल बनते हैं, पहले कभी भी किसी के यहाँ नहीं बनते थे।
हाँ।
जिसकी जैसी हैसियत हैसियत होती थी वैसा खाना बनवाता, ये भी शुद्ध घी और तेल का। मीठी नुक्ति और नमकीन सेव को मिलाकर खाने का मज़ा ही कुछ था। ये बात तो बिल्कुल सही है। और मज़ेदार बात बताऊँ, शादी हुई कस्बे में जहाँ हाथ भर घूंघट करना पड़ता था।
हाँ।
धर्मशाला में आयोजित समारोह में घाघरा ओढ़नी जिसे कहते हैं, इन्होंने लिखा है लुगड़ा जिसे कहते हैं, पहनकर जाते थे घर के बड़े छोटे सब। मज़ा तब आता था जब हाथ से घूंघट को उठाकर खाना खाने में, है ना। और सेब तो खा ही नहीं पाते थे और ना ही केरी की लौंजी, और खाने में दोना उठाकर रायता नहीं पी पाते थे, आधे भूखे घर आते थे लेकिन कुछ कह नहीं पाते थे। ओहो, एक वो समय था हर एक तरह से शुद्ध। आज सब कुछ बदल गया है। आए खाएं देवें बस। अब सिर्फ वो बातें याद करके मज़ा लेते हैं और परिवार और मित्रों के साथ हंसने के संदर्भ ढूंढ लेते हैं। आप भी कल्पना करके मुस्कुरा सकते हैं।
हाँ, तो कितनी अच्छी बात इन्होंने लिखी।
हाँ, बहुत प्यारी।
और हाँ जी, बहुत प्यारी बात लिखी है। और बुआ जी ये भी तो होता था कि जैसे अ, अब के समय में ऐसा हो गया कि भाई थोड़ी थोड़ी सी बात पर जो जो कहते हैं ना कि बुला करके दावतें होती हैं वो ज़्यादा हैं, लेकिन पहले के समय में तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता था।
हम्म। जी।
कम दावतें होती थी लेकिन उसमें मज़ा बहुत आता था। एक हमारे श्रोता ने लिखा है कि पंगत में खाना खिलाने वाले मेज़बान और मेहमान दोनों को आत्मीय सुख मिलता था, करीबी बढ़ती थी, पास के खाने वाले से मनुहार आग्रह, रिश्तेदारियों चटोली मजाक अलग ही आनंद था। और फर्नीचर, टेबल, कुर्सी, दिखावे की चीज़ें भी नगण्य हुआ करती थी। भोजन भी जूते उतार कर हाथ पाँव धोकर करना होता था। कई बार तो अपनी थाली, लोटा, ग्लास पंगत में जाते वक्त अपने स्वतः ही ले जाना होता था। कई बार लौटते में पंगती उसे उसी लोटे या ग्लास में मिठाई भरकर घर भी ले
<laughs> तो ये भी बड़ा मज़ेदार वाक़या होता था।
हाँ।
यही हमारे साथी कह रहे हैं, वो दिन याद करो मुझे पंगत में दरी पर बैठकर भोजन खाते हुए वो प्लास्टिक के ग्लास याद आ गए, रंग बिरंगे, जिनमें खाना खाते समय टाइम जो है पानी भरने के बाद तेल तैरता दिखाई देता था। और वो रंग बिरंगी टेंट रेड कलर वाला स्टार बना हुआ जो होता था ना, लाल रंग का, वाकई सफ़ेद लाल और कहीं कहीं नीला उसमें लगा रहता था।
कहीं कहीं लाइटें जलती थी, कहीं कभी बुझ जाती थी।
वाकई आ, नहीं, वो ये टेंट की बात कर रहे हैं जिसका जो रंग होता था जिसमें स्टार बना रहता था तिकोना तिकोना, वो एक ही तरीके का आता था।
हाँ हाँ हाँ।
बाद में कुछ मतलब पेड़ वेड़ बने हुए भी आने लगे, नहीं तो पहले तो उसमें थोड़ा मोटा कपड़ा रहता था और उसके ऊपर पैचवर्क जैसे बने रहते थे बड़े बड़े। तो वाकई ये लिख रहे हैं कि स्टार बना होता था रेड कलर का, और बहुत बहुत पुरानी यादें ताज़ा कर दी आपने, ये लिख रहे हैं। ये बात बिल्कुल सही है। और आपने तो प्लास्टिक की बात की, हम तो और पुराने ज़माने की बात कर रहे हैं जहाँ मिट्टी के जो पात्र होते थे उसमें पानी और हम लोग सब्जी खाते थे, है ना।
हाँ। हाँ बिल्कुल, प्लास्टिक तो अब चल गया है कि हाँ।
जी।
अब अभी एक हमारे और श्रोता ने लिखा है बुआ जी कि विवाह या अन्य समारोह को भोजन में भोजन बैठकर भोजन करना, पत्तल दोने जो पेड़ पत्ते के बनते थे, हमारे जोधपुर शहर हमारे परिवार में आज भी कोई जो समारोह होते हैं उनमें बैठकर भोजन का लुत्फ ले रहे हैं कई लोग।
हम्म।
पहले भोजन के बाद भी बीस मिठाइयों के पीस खा जाते थे, बहुत शरारतें करते, बहुत ज़्यादा भोजन कर जाते थे।
बुआ जी आपके लिए।
हम्म। तो ये बात बिल्कुल सही है। ऐसे ही होता था तो एक और साथी लिख रहे हैं कि जैसे ही पंगत की तैयारी होती थी पट्टियाँ बिछाने लगते हैं। पहले से ही अपनी जगह तय करने के लिए जल्दी जल्दी दौड़ कर आना तुम यहाँ बैठो मैं यहाँ बैठा हूँ। बच्चों की ये आवाज़ें अपने अपने रुमाल से पत्तलों को पोछना कटोरियों को जमाना और इंतज़ार करना खाना आने का। पूड़ी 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 सब्ज़ी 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 सेव बूंदी दाल चावल की आवाज़ें चारों तरफ़ से आती रहती हैं। बाजू वाले की थाली में क्या नहीं है इसका भी ध्यान रखते थे और परोसने वाले को आवाज़ देकर बुलाते थे इन्हें ये दे दो। प्यार भरा वातावरण अधिक से अधिक प्रेम से खिलाने की भावनाएँ सभी के चेहरे पर झलकती थीं। अब वो समय धीरे धीरे खत्म हो गया है सुविधाओं के अनुसार। गाँव में भी अब पतंग पंगत प्रथा कम हो गई है।
बुआ जी हमारे एक श्रोता ने लिखा है कि स्वास्थ्य के लिहाज से भी ज़मीन पर ज़मीन पर बैठकर भोजन करना श्रेष्ठ माना जाता है।
हाँ।
भोजन से पूर्व आपके हाथ पैर धुले हों तो उसे शुचिता बनी रहती है और आयुर्वेद में कहा गया है कि भोजन से पूर्व पैर अवश्य धोएँ और बैठकर भोजन करें। भोजन ग्रहण करने की यही स्थिति हमारे पाचन के लिए सबसे सही मानी गई है।
हम्म देखो भाई ऐसा होता है कि हम लोग क्या भी यही होता है ना और साथी लोग भी यही कह रहे हैं पंगत की परंपरा को हम लोगों को बढ़ावा देना चाहिए इसमें अन्न का नुकसान नहीं होता है ये बात बिल्कुल सही है। आप खाएँ थाली में और मुन्ने को दे प्याली में जी एक दूसरे साथी ने ये भी लिखा है।
<laughs> वो इस वजह से है ना बुआ जी कि जो छोड़ कुछ कुछ चीज़ें बनती थी बहुत सारी नहीं होती थी तो उससे बर्बादी भी कम होती थी और पूछ के परोसा जाता
नहीं ऐसा नहीं है पूछ के परोसा जाता था। अब यह है कि लाइन लगती है तो हमें लगता है कि ऐसा ना हो कि हमें दोबारा पहुँच ना पाए वहाँ तक तो हम ज़्यादा चीज़ें ले लेते हैं। तो कभी कभी ये भी होता है वैसे और भी चीज़ें हैं हमारे साथी और भी बहुत सारी चीज़ें लिख रहे हैं।
हाँ। हमारे एक श्रोता ने लिखा है कि बुफे हो या पंगत पद्धति, किसी भी प्रथा का में कोई बुराई नहीं होती। सारी प्रथाएँ या पद्धतियाँ तत्कालीन सामाजिक स्थितियों को ध्यान में रखकर सुविधाओं को देखकर बनती हैं। अपनों को अपनों के द्वारा जब खाना परोस कर खिलाया जाता है तो प्यार बढ़ता है ही नहीं, बल्कि खाने में प्यार छलकता है। आज भी कभी मौका मिलता है तो ज़मीन पर बैठकर खाना खाने में बहुत अच्छा लगता है। मुझे आज भी बहुत हल्की सी याद है, जब किसी शादी में गाँव में जाते थे तो उस समय एक मुख्य हलवाई और उसके साथ दो लोग होते थे मदद के लिए। बाकी के काम जैसे बेलने, पूरी बेलने वगैरह का काम, सब्जी काटने का, घर की और आस पड़ोस की जो महिलाएँ हैं वो कर दिया करती थी।
जी हाँ पंगत वाले भोजन की परंपरा अभी हमारे क्षेत्र में पूरी तरह समाप्त नहीं हुई है। ये बड़े अच्छा ये समाचार इन्होंने भेजा है। कथा पूजन भंडारा तेरहवीं श्राद्ध में और किसी ग्रामीण क्षेत्र की शादी विवाह में अभी भी पंगत वाले भोजन ही चलते हैं। थोड़ा सा अंतर यही आया है कि पहले ग्लास या जिसे टिश्यू बोलते हैं उसके पत्तों का प्लेट या दोने चलते थे। आजकल उनकी जगह प्लास्टिक या कागज़ से बने पत्तल और दोने लिए जाते हैं उपयोग में, लेकिन स्वाद वही मिलता है। पंगत के भोजन जैसा कोई भोजन नहीं। बड़े मान सम्मान से परोसा जाता है। पेट भरने के बाद भी सबको एक एक पूड़ी जबरन खिलाई जाती है। पंगत में रायता खाने वाले ज़्यादा मिलेंगे, फैलाने वाले नहीं होते ही नहीं है।
मैंने अभी पिछले दो तीन महीने में कई जगह पंगत वाले भोजन किए हैं, जिसकी तृप्ति पंगत वाले भोजन से होती है जितनी, उतनी बुफे वाले भोजन से कभी नहीं हुई, जबकि पंगत में बहुत सीमित व्यंजन होते हैं।
हम्म। और एक और श्रोता ने लिखा है कि अब कहाँ वो पंगत में बैठकर भोजन खाना, चाहे गांव हो या शहर, अब तो हर जगह बुफे सिस्टम में खाना हो गया है, लेकिन पंगत में बैठकर वो भोजन करने से जो मज़ा उस समय आता था वो मज़ा अब नहीं मिलता। पहले पंगत में बैठे आदमी को पत्तल और दोने के साथ ग्लास दिया जाता था, एक तरफ से सब्जी और दूसरी तरफ से पूरी, लड्डू और रायता दिया जाता था। जब रायते वाला दूसरा चक्कर लगाता था तो उसे देखकर रायते को जल्दी ख़त्म करना और दोबारा से रायते को लेना, ऐसा देखने में ज़रूर आता था। अब कहाँ वो दिन, अब तो सभी की दिनचर्या और भागदौड़ भरी ज़िंदगी में चाहे थोड़ा सा ही सही, रायते की बात इन्होंने की है।
रायता फैला हुआ है है ना? तो इन्होंने ये लिखा है, ये समझो और समझाओ, थोड़ी में मौज मनाओ, दाल रोटी खाओ, प्रभु के गुण गाओ। तो ये बात बिल्कुल सही है और ये बात के बारे में सभी यही कह रहे हैं कि पंगत मतलब नीचे बैठना, ज़मीन पर एक लाइन में सभी साथियों के साथ भोजन करना, जो साथ लाइन में बैठे हैं बड़ा व्यवस्थित होता था, भोजन पूछ लिया जाता था, सामने खाने पीने का और उसमें भोजन व्यर्थ हो जाने की संभावना कम होती थी।
हाँ।
सेल्फ सर्विस में यदि भोजन व्यक्ति अपनी थाली में अधिक ले लेता है फिर नहीं खा पाता तो भोजन व्यर्थ हो जाता है। हालांकि आज भी हम ये काम कर सकते हैं कि अन्न व्यर्थ न जाए, थोड़ा सा ख्याल रखें। और अगर आपने बुफे की व्यवस्था की है तो घर वाले जो है मेज़बान वो आग्रह कर सकते हैं मेहमानों से, ये निवेदन कर सकते हैं कि आइए खाइए। अब तो खड़े होकर सिर्फ कहना ही है और देख लेना है कि आपको कुछ चाहिए क्या, थोड़ा व्यवस्था कर दीजिए, तो इसमें क्या गुनाह है।
हम्म। हाँ।
हमें लगता है कि इस परंपरा को, जो चीज़ अच्छी लगती है दिल को, उसको अभी भी इस बुफे सिस्टम में भी हम अपना सकते हैं। आ, हम तो तैयार होकर घूमते ही रहते हैं, ना झुकना है ना कुछ करना है, ना हाथ से किसी चम्मच को भी पकड़ना है। तो कृपया करके इस आग्रह मान मनुहार वाली जो चीज़ें हमारे साथी मिस कर रहे हैं आप लोग, वो बाकी लोगों को दीजिए और फिर आपको भी मिलेगी ऐसे ही।
हाँ, तो सभी को Sangeeta Shrivastav नमस्कार।
और प्यारे बुआ का नमस्कार।
विविध भारती।